दोस्तों नमस्कार, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे top 10 business ideas के बारे में जो इंडिया के अंदर मोस्ट profitable business ideas है। मैंने पिछले कुछ साल में जितनी भी वीडियोस बनाई हैं उसमें मैंने कस्टमर्स के एंड पे जाके भी शूट किए हैं, कुछ फैक्ट्रीज़ के अंदर भी जाके शूट किए हैं। जितनी भी जगह मैं गया और मैंने कुछ लाइव जो कंपनीज हैं, जो फैक्ट्रीज हैं, जो चला रहे थे लोग, और जिनका उनका जब फीडबैक मुझे मिला तो उन उनसे उनकी बातें सुन के, उनका प्रॉफिट को सुन करके मेरा एक स्ट्रॉन्ग बिलीफ सिस्टम बना कि यार वास्तव में ये टॉप 10 Business है जो आपका जीवन बदल सकते हैं। और इसमें कुछ Business ऐसे भी हैं जिसमें आप महीने का मतलब 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख तक की इनकम कर सकते हैं। जो फर्स्ट रैंक जिसको मैं मेरे अकॉर्डिंगली मानता हूँ, मुझे लगता है कि एक ऑयल मिल बैठाना, ऑयल मिल का Business शुरू करना वो सबसे अच्छा है। ऑयल मिल का जो, जो Business है इसमें लगभग छोटा सा भी अगर आप स्टार्ट करते हैं तो लगभग यूँ समझिए कि साढ़े सात एच पी, दस एच पी की मशीन से आप स्टार्ट कर सकते हैं। और जो लोग सबसे अच्छी खूबसूरत इस Business की बात यह है कि कहीं पे भी आप स्टार्ट कर लो, मतलब आप सिटी में, टाउन में, विलेज में, सब जगह चलता है। और फिर छोटी इन्वेस्टमेंट के साथ, मतलब लगभग आप समझो 4-5 लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट के साथ शुरू कर सकते हैं। 5 लाख रुपए भी अगर किसी के पास नहीं है तो उसमें बैंक और जो सब गवर्नमेंट है सब्सिडी वगैरह भी देती है। तो कम से कम अगर समझो 20% पैसा, जितने भी मैं Business Ideas आपको बताऊंगा, अगर उसका 20-25% पैसा भी आपके पास है तो बाकी आपको सरकार से फंडिंग हो जाएगी। उसके भी कुछ तरीके होते हैं और कुछ ना कुछ वो भी हैं, वो नेक्स्ट कभी वीडियो होगी तो उसमें हम आपके साथ शेयर कर लेंगे कि कैसे फंडिंग लेना है। तो ये तो हो गया कि कम इन्वेस्टमेंट के साथ में। और फिर मैंने एक, एक वीडियो मैंने बनाई थी ही मोतिहारी ज़िले के अंदर, बिहार में मोतिहारी ज़िले के अंदर, तो अभिषेक भाई का एक वीडियो मैंने बनाया था और उनका पर्सनली फीडबैक वीडियो है जो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक भी शेयर कर दूंगा। उस वीडियो को आप सुनोगे तो आपको यकीन हो जाएगा, आपको मज़ा आएगा देख करके कि यार आ, मतलब उन्होंने एक ऑयल मिल बैठाया जिसमें उनकी इन्वेस्टमेंट गई थी 50 लाख के आसपास। तो अभिषेक भाई से जब मैंने मिला था मैं, तो उनकी जो उन्होंने जो एक डेढ़ महीना स्टार्ट किए हुए हुआ था उस Business को, और डेढ़ महीने के अंदर उनका डेली का सेल 200 किलो पर डे जा रहा था और उस पर वो प्रॉफिट बता रहे थे कि लगभग मैं 40 रुपये एक किलो पे प्रॉफिट बना रहा हूँ। तो मतलब बहुत अच्छा जो है ना इनकम वो कर रहे थे। दूसरा, अगर ये तो हो गया ऑयल मिल, दूसरी जो मेरा एक खुद का मेरा फेवरेट है वो है एक आटा चक्की, Flour Mill लगाना। तो Flour Mill भी, क्योंकि डिमांड जैसे ऑयल की भी डिमांड है, हर घर में यूज़ होता है, ऐसे ही आटा चक्की का भी ऐसा ही है कि आटा जो है वो हर घर में इस्तेमाल होता है, तो आप आटा प्लांट भी आप लगा सकते हैं। आटे प्लांट के ऊपर भी बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई है, उसमें भी आप मतलब तीन एच पी, पाँच पाँच एच पी से स्टार्ट करके और फिर बीस एच पी, पचास एच पी, साठ एच पी तक का प्लांट लगा सकते हैं।
उसके भी कुछ लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। छोटी जो मशीन लगाओगे तो उसमें आपका डेली का मतलब जैसे इन्वेस्टमेंट की बात करूं अगर मैं एक लाख रुपए डेढ़ लाख रुपए की अगर आप चक्की लेकर के आते हैं, गांव में सेट करते हैं या कहीं पे भी, आपका डेली का समझो पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये का काम उनसे हो जाता है और आपने अपनी ब्रांड बना के बेचना है। तो उसके लिए भी मैंने एक बिल्हौर जगह है कानपुर के पास में, उस गांव में मैं गया था, उनका मैंने शूट किया और वो भी डेली का पाँच छः हज़ार रुपये की इनकम कमा रहे थे, पाँच छः हज़ार रुपये डेली का प्रॉफिट। और उनकी जो इन्वेस्टमेंट थी वो गई थी लगभग पच्चीस तीस लाख के आसपास में, और बहुत अच्छा बिजनेस वो कर रहे हैं। फिर तीसरा ऑप्शन मैं अगर आपको बताना चाहूँ तो तीसरे ऑप्शन में हम आ सकते हैं आरओ प्लांट। आपको एक आरओ प्लांट लगा सकते हैं। आरओ प्लांट में जैसे जो जार वगैरह होते हैं, छोटे छोटे बीस बीस लीटर के जैन जार जो होते हैं वो आप सप्लाई कर सकते हो। अगर हाँ, इन्वेस्टमेंट की बात थोड़ा सा मैं बता देता हूँ। जो वाटर प्लांट आरओ जो प्लांट लगाते हैं उसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो लगभग आपका जाएगा पाँच लाख के आसपास, जिसमें आपकी आरओ प्लांट सेटअप भी हो जाएगा, कुछ बोटल्स भी चाहिएंगी, कुछ सप्लाई के लिए आपने कुछ ना कुछ एक बैटरी रिक्शा वगैरह कुछ, ये सब मिला करके थोड़ा पाँच एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट जाएगी। बीस लीटर पानी को फिल्टर करने में आपका कॉस्ट और सप्लाई करने में ज़्यादा ज़्यादा पाँच रुपये खर्चा आता है और मार्केट में बिकता है वो पंद्रह बीस रुपये के आसपास, तो ठीक प्रॉफिट आ जाता है। अगर इसी में आपका थोड़ा सा और अच्छे लेवल का बिजनेस करना चाहते हो आरओ वाटर में ही, तो आप आरओ प्लांट के साथ में आप थोड़ा बॉटलिंग प्लांट भी आप लगा सकते हैं। मतलब जो पाँच रुपये दस दस रुपये वाली बीस रुपये वाली जो बोतल आती है वो भी आप कर सकते हो। उसमें इन्वेस्टमेंट आपका, लेकिन थोड़ी इन्वेस्टमेंट ज़्यादा हो जाती है, मतलब पचास लाख के आसपास तो मिनिमम है और करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट भी जा सकती है। बजट कम है तो आप एक छोटा मतलब पाँच सात लाख रुपए से आप स्टार्ट कर सकते हैं और ठीक ठाक प्रॉफिट उसमें आ जाता है। मतलब उसमें भी चार पाँच हज़ार रुपये डेली का प्रॉफिट आप निकाल सकते हैं। चौथा फिर एक बिजनेस है जो पर्टिकुलरली गांव के अंदर तो बहुत सही है भाई, वो है Dairy Business. मैंने एक वीडियो बनाई थी गुजरात के अंदर, आनंद जिले के अंदर, और उन्होंने बयालीस भैंसें रखी हुई थी और उनका साल का जो प्रॉफिट था ना वो था पंद्रह से बीस लाख रुपए। उसकी भी अगर आपने वीडियो चेक करना है तो उसका भी एक आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप मतलब अच्छे से चेक कर सकते हैं। और वो बहुत अच्छे तरीके से सिस्टमेटिक ढंग से बहुत बढ़िया काम करने लग रहे हैं। फिर अगर हम पांचवें नंबर पे बात करें तो वो आप जा सकते हैं जो Milk Paneer है, ठीक है, दूध वाला जो पनीर, या फिर सोया पनीर। सोया पनीर का जो इन्वेस्टमेंट है वो समझो आपका तीन चार लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट से स्टार्ट हो जाएगा। मशीन तो हालांकि आपकी एक लाख रुपए के आसपास से आ जाती है, लेकिन कुछ उसमें और भी खर्चे वर्चे जोड़ के मान लीजिए दो ढाई लाख रुपए तीन लाख रुपए के आसपास जाएगा। तो कई अपने अपने अलग अलग रीजन्स की वजह से जो तोफू है वो मार्केट में अभी अच्छी खासी डिमांड पे, तो तोफू का बिजनेस कम कम इन्वेस्टमेंट के साथ एक अच्छा प्रॉफिट आपको दे सकता है। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखी है, लिंक मिल जाएगा, आप चेक कर लेना भाई। फिर हम आते हैं मिठाई का बिजनेस आप स्टार्ट कर सकते हैं। छठे नंबर पे जो मेरा फेवरेट है वो है कि आप अभी आपने देखा होगा कि, कि जितने भी स्वीट्स वाले हैं, बड़ी कुछ ब्रांड्स को छोड़ करके, सब जो है सोर्सिंग कर रहे हैं। जैसे गुलाब जामुन, रसगुल्ला और बर्फ़ी, लड्डू, ये ऐसी चीज़ें हैं जिसमें आप अपना कुछ बना करके सप्लाई कर सकते हो। तो वो एक आजकल ये मशीन आ जाती है और सब कुछ ऑटोमेटिक तरीके से, सिस्टमेटिक ढंग से, कम लेबर के साथ आप इसमें कर सकते हो। डिमांड नो डाउट आपको पता ही है, बहुत अच्छी डिमांड रहती है स्वीट्स की और प्रॉफिट भी आपको ठीक ठाक प्रॉफिट इसमें आ जाएगा। मतलब इसमें अगर मेरा अपने अनुभव से मैं इसमें बताऊं तो लगभग आपकी जो मशीन है जो रसगुल्ले बनाने की, इसमें इन्वेस्टमेंट आनी चाहिए आपकी दो ढाई लाख रुपए के आसपास इन्वेस्टमेंट जाएगा, तीन लाख तक चला जाएगा। और रॉ मटेरियल इसमें ज़्यादा कुछ इतना महंगा रॉ मटेरियल नहीं है। डेली का आप पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार तक का प्रॉफिट आप निकाल सकते हैं। थोड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी थोड़ी देर में, लेकिन थोड़े दिनों तक, क्योंकि कुछ पार्टीज़ आपको बनानी पड़ेंगी, कुछ कस्टमर्स नए बनाने पड़ेंगे। लेकिन उससे फिर क्या होगा कि रेगुलर एक बार जहाँ पे भी आपका माल जाने लगेगा वो रेगुलर डिमांड आपको आती रहेगी। यहाँ पे फूड से रिलेटेड जैसे जो बिजनेस की बात कर रहा हूँ, तो एक मेरी हाथ जोड़ के आपसे विनती है, कभी भी फूड का बिजनेस आप करेंगे तो ये ज़रूर ध्यान रखना भाई बनाते वक्त कि उसको मतलब आप शायद ना खाओ अपनी मिठाई को, लेकिन उसको दुनिया खाने वाली है, तो थोड़ा सा क्वालिटी का उसमें भाई प्लीज़ ध्यान रखिएगा। भले ही कोई चीज़ बनाने में आपको दस रुपये ज़्यादा लगते हो, लेकिन एक अच्छी चीज़ बना करके मार्केट में सप्लाई कीजिए। कंपटीशन के चक्कर में गंदा माल बना करके खिलाना दूसरे को, ये बिल्कुल गलत बात है। तो मेरे आप मुझे फॉलो करते हो और मेरे थोड़ा सा आपको लगता है मुकेश भाई आपको देखते हैं हम और कोशिश करेंगे कि यार हम अच्छा ही काम करें। मैं चाहता हूँ यार मुझे देखने वाले कम से कम, क्योंकि मैं खुद कभी बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारे जो कंपनीज हैं उनको मना कर देता हूँ उनकी प्रमोशंस के लिए, जहाँ पे मुझे लगता है कि यार ये इंसान दूसरे के पैसा खाएगा या उसको मिसगाइड करेगा। तो आप भी प्लीज़ थोड़ा सा ऐसा करें जहाँ पे जो खाने पीने की बात है। सातवें नंबर पे दोस्तों जो बिजनेस है वो है बेसन प्लांट, बेसन का बिजनेस। बेसन का बिजनेस बहुत शानदार है, हर घर में इसकी डिमांड रहती है और डेली नीड्स का प्रोडक्ट है। तो आपको जब एक बार कस्टमर्स बना लेंगे, जैसे स्वीट्स का था ऐसे ही बेसन का है, एक बार कस्टमर बनाया, एक बार की मेहनत है, फिर आपको लगातार उनसे जो बिजनेस है मिलता रहता है। ऐसे जो बिजनेस है इसमें हो सकता है बेसन में आपको मार्जिन थोड़ा सा कम मिलेगा, मतलब जैसे एक किलो पे समझिए आपको पाँच रुपए के आसपास मिल जाए, लेकिन ये वॉल्यूम वाले बिजनेस है। दिन भर में अगर मान लीजिए एक टन माल गया, दो टन माल गया, तो डेली एक टन दो टन माल सप्लाई करना कोई बड़ी बात नहीं है। मैंने कानपुर के अंदर एक वीडियो बनाई थी, उनका तीन टन बेसन डेली सप्लाई कर रहे थे और उन, उनके पास सिर्फ एक मशीन थी बीस एचपी की। और उनका कहना था मुकेश भाई के लगभग दो रुपये या तीन रुपये के आसपास मैं बचा पाता हूँ बस, लेकिन तीन टन, और तीन टन का मतलब तीन हज़ार किलो डेली सप्लाई कर रहे हैं और तीन रुपये का प्रॉफिट आ रहा है, बिजली, मैन पावर और जो उनकी फैक्ट्री का जो किराया विराया निकाल करके, तो मतलब नौ हज़ार रुपये डेली बहुत अच्छा है और एक शांति भरा बिजनेस है।
ठीक है। फिर आठवें नंबर पे दोस्तों मेरा एक जो और फेवरेट बिजनेस है वो है आप पोटैटो चिप्स का आप बिजनेस कर सकते हैं, पोटैटो वेफर्स का। नवरात्रे आते हैं तब आप नवरात्रों वाला स्पेशल कुछ वैसा बना करके बेच सकते हैं, और नहीं तो जो रेगुलर जो पोटैटो चिप्स हैं वो रेगुलर पूरे थ्रू आउट द ईयर चलते ही रहते हैं। कम इन्वेस्टमेंट में शुरू हो जाता है। जो आलू चिप्स का जो बिजनेस शुरू करने के लिए इसकी अगर लागत की बात करूं तो लगभग एक डेढ़ लाख, मैक्सिमम दो लाख, इससे ऊपर नहीं जाने वाला। और इसमें भी मैं वो बता रहा हूं आपको, कुछ लोग तो पोटैटो चिप्स का बिजनेस है, हो सकता है वो बीस बीस पच्चीस हजार रुपये में शुरू कर ले, लेकिन मैं बात दो लाख रुपए जो मैं बोल रहा हूँ उसमें वो बात कर रहा हूँ कि ताकि आप ऑटोमेटिक, आपका ऑटोमेटिक तरीके से आलू को छीलना, ऑटोमेटिक तरीके से स्लाइसिंग करना, और आपके पास ड्रायर, बहुत सारी चीज़ें दो लाख रुपए में आ जाएगी। तो मतलब एक स्मार्ट तरीके से अगर आप बिजनेस करना है तो दो एक लाख रुपए में पोटैटो चिप्स का बिजनेस स्टार्ट हो जाएगा। ज़्यादा पंगा इस बिजनेस में है नहीं और डिमांड भी ज़बरदस्त है। अगेन वही बात है कि थोड़ा स्टार्टिंग की मेहनत है, उसके बाद रेगुलर एक बार कस्टमर बन गया तो आपको रेगुलर जो है ऑर्डर आते रहेंगे। नाइन्थ नंबर पे है दाल मिल। आप एक दाल मिल स्टार्ट कर सकते हैं। दाल मिल की भी जो इन्वेस्टमेंट है लगभग एक लाख रुपए से स्टार्टिंग हो जाता है, और आपने बड़ा सेट करना है तो दस बीस लाख रुपए के आसपास में भी आप सेट कर सकते हैं। आपने देखा होगा दाल के भी बहुत सारी ब्रांड है, जैसे मंगत राम दालें और और भी कुछ ब्रांड्स हैं। ये तो मेरे माइंड में एक आ गया, लेकिन उसके अलावा और भी बहुत सारी ब्रांड हो सकती है। और दाल मिल में कुछ ज़्यादा झंझट नहीं है, मशीन सारा काम करती है। अगेन आपको थोड़ा सा बस स्टार्टिंग की मेहनत है, और डेली आप इसको ऑनलाइन भी कर सकते हैं और अपना ऑफलाइन मार्केट में भी सप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत शानदार कॉन्सेप्ट है। फिर टेंथ नंबर पे आ गया दोस्तों स्पाइस का बिजनेस, मसाला बिजनेस। मसाले का बिजनेस भी आप देखोगे कि डेली नीड्स के आइटम है, हर घर में इस्तेमाल होता है। एक मशीन भी अगर आपने रख ली, मतलब मसाला मशीन का तो ऐसा है कि समझो तीन एच पी, चार एच पी, पाँच एच पी की, पाँच एच पी की मशीन से आप स्टार्ट कर सकते हो। पाँच एच पी की मशीन आपको पचास किलो का मसाला जो है ना एक घंटे में बना करके तैयार कर देती है। एक ही मशीन से आपकी हल्दी भी बन जाती है, मिर्च भी बन जाती है, और भी जैसे धनिया पीसना है, ये सब सारा हो जाता है। इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाई थी लखनऊ के अंदर, तो उनकी भी वीडियो का मैं आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, वो जाके आप देखना। उनकी इन्वेस्टमेंट गई थी कुछ एक करोड़ के आसपास में, जिसमें उनका तो काफ़ी बड़ा प्लांट था। उन्होंने ऑटोमेटिक जो है वो पैकेजिंग मशीन्स खरीद रखी थी और बड़े लेवल का काम कर रहे थे। छः महीने के अंदर ही उनकी जो सेल थी वो लगभग पंद्रह लाख बीस लाख रुपए महीने की आने लगी थी। तो लेकिन इसको आप स्टार्टिंग मतलब एक छोटे लेवल पे भी स्टार्ट कर सकते हो। छोटे लेवल का इन्वेस्टमेंट जो है आपका समझो कि डेढ़ लाख रुपए दो लाख रुपए में स्टार्ट हो जाएगा। तो पंद्रह बीस लाख रुपए की सेल ना आकर के फिर भी छोटी मोटी मतलब इतना तो आप कर सकते हो कि डेढ़ हजार, दो हजार, ढाई हजार रुपए डेली का प्रॉफिट आप निकाल पाओगे।
ये दस बिजनेस आइडिया है और बहुत ही शानदार है। अच्छा प्रॉफिट मैंने जैसे स्टार्टिंग में बोला था कि मेरे पर्सनल अनुभव के हिसाब से जहाँ पे मैंने फिजिकली देखा है प्रॉफिट आ रहा है, तो उस हिसाब से आप इनको चेक कर सकते हैं। अपनी एक थोड़ा सा अपनी रिसर्च भी थोड़ा कीजिएगा और बाकी आपके आपको थोड़ा सा हेल्प मिल जाएगा। जो मैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ उनको भी देख लेना, उनसे भी आपको बहुत सारी हेल्प मिल जाएगी। एक लास्ट एक बिजनेस आपको एडिशनल मैं बता रहा हूँ, अगर आपको लगता है कि यार ये सब नहीं करना तो भाई फिर आप एक मेरी तरह यूट्यूबर बन सकते हैं। और यूट्यूब चैनल भी आपको आजकल सबको पता है कि यूट्यूब चैनल अच्छा है और नो डाउट जब आप कुछ आप अच्छा काम करोगे, अच्छी चीज़ें पब्लिक को दोगे तो लोग आपको फॉलो भी करते हैं और स्पॉन्सर्स भी आपको मिलेंगे। तो ये सब चीज़ें हैं, आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि आपको ये पसंद आया होगा और वीडियो आपको कैसा लगा या नेक्स्ट किस टॉपिक पे आप चाहते हैं कि मैं ये वीडियो बनाऊं तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएं। चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट भी कीजिए, क्योंकि आप लोगों के लिए हम मेहनत करते हैं ताकि आपको घर बैठ के अच्छी जानकारी मिलती रहे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।